Hello and welcome to Defence Study Capsule. I hope you all are doing well and preparing for your defence exam. जैसे मैंने प्रॉमिस किया था, मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं SSB medical से रिलेटेड सारे टेस्ट्स के बारे में और मैं आपको एक एक करके बताऊंगा कि किस टेस्ट में क्या-क्या होता है। सो, इस वीडियो में ये सब बारे में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो ध्यान से और अच्छे से देखना और एंड तक देखना क्योंकि मैं सारे टेस्ट कवर करने वाला हूँ। अगली वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे अपना Medical test करवा सकते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड इस वीडियो को भी शेयर कर देना। सो, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए let's get started. My name is Sachin Upadhyay, you are watching Defence Study Capsule. Let's get started. So SSB medicals की शुरुआत होती है जैसे आप रिकमेंड होते हैं उसके अगले दिन आर्मी में आपका मेडिकल शुरू हो जाता है। सबसे पहले आपको एमएच में रिपोर्ट करना पड़ता है और आपको कुछ फॉर्म्स भराए जाते हैं। फॉर्म भराने के बाद सबसे पहले आपका लिया जाता है blood sample and urine sample. Blood sample and urine sample आपको सबमिट करना होता है नर्सिंग असिस्टेंट को और आपको वो दे के आना होता है अपनी लैब में। लैब में उसका टेस्ट होता है एंड आपको रिजल्ट्स बताया नहीं जाता उस समय, बस वो शीट्स में लिख दिया जाता है जो आपने फॉर्म फिल करे होते हैं उनमें उनमें भर दिया जाता है। उसके बाद कोई डिसाइडेड नहीं होता कि अगले दिन या फिर उसी दिन क्या होने वाला है अगला टेस्ट। आई का भी हो सकता है, ई एन टी भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कितने नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स कौन सा टेस्ट करवा चुके हैं या करवाने वाले हैं। सो वो नर्सिंग असिस्टेंट पे डिपेंड करता है कि वो आपको कौन से टेस्ट के लिए ले जाते हैं। बट सेकेंड डे जनरली आपका आई टेस्ट होता है। अब आई टेस्ट में क्या क्या होता है, सबसे पहले आपको वहाँ आई ओ पी डी में लेके जाया जाता है। आई ओ पी डी में जाके जो नर्सिंग असिस्टेंट होते हैं वहाँ पे वो क्या करते हैं, आपका डिजिटल वे में आपको कोई मशीन के सामने बिठाएंगे और आपकी जो पावर होती है आई की, जैसे आपने देखा होगा जो भी क्लिनिक्स होते हैं आई क्लिनिक में, वहाँ पे मशीन होती हैं आपका पावर निकालने के लिए, उन्हीं मशीन से आपकी आई की पावर निकाली जाती है और एक स्लिप होती है उसमें वो प्रिंट कर देते हैं आपकी जो भी लेफ्ट आई राइट आई की पावर होती है, हाइपरमेट्रोपिया, मायोपिया, डिफरेंट पावर्स जो होती हैं वो आपकी प्रिंट हो जाती हैं उस स्लिप में। थोड़ी देर आपको बिठाया जाता है, आप, आपका नंबर जब आता है तो आपको वो स्लिप लेके जानी पड़ती है डॉक्टर के पास। नाउ डॉक्टर क्या करते हैं, वो आपको मैनुअली पढ़वाते हैं डिफरेंट नंबर्स या डिजिट्स या फिर जो भी शेप्स होती हैं वो आपसे पढ़वाते हैं। मैं आपको स्क्रीन में दिखा दूंगा कि कौन-कौन से कैसे कैसे आपके जो डिजिट्स होते हैं या फिर आपके जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं वो आपको कैसे पढ़वाए जाते हैं और आपको जो शेप होती हैं वो बतानी पड़ती हैं। पहले आपको एक आँख क्लोज़ करवाएंगे, फिर दूसरी आँख क्लोज़ करवाएंगे। जिनके स्पेक्स लगे हैं उनसे डिफरेंट तरीके से करवाते हैं। वो पहले आपको बिना स्पेक्स के पूछेंगे कि आप पढ़ के बताइए, फिर आपको स्पेक्स लगा के पढ़ के बताना पड़ता है। इस हिसाब से वो डिसाइड करते हैं कि इसकी पावर कितनी है या इसकी जो विजुअल रेंज है वो कितनी है।
सो, उसके बाद आपका किया जाता है कलर ब्लाइंडनेस के लिए टेस्ट। अब कलर ब्लाइंडनेस के लिए टेस्ट करने के लिए उनके पास कुछ शीट्स होती हैं जिनमें अल्फ़ाबेट्स, डिजिट्स एंड कुछ एब्सर्ड सी शेप बनी होती हैं। तो आपको पढ़ के उन्हें बताना होता है कि इसमें कौन सा डिजिट लिखा हुआ है, कौन सा अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है और कौन सा शेप बनी हुई है। शेप वो पूछते हैं कि इसमें कुछ लिखा है कि नहीं लिखा, बताओ ये। तो इससे वो चेक करना चाहते हैं कि आपकी आई कलर्स को डिस्टिंग्विश कर सकती है कि नहीं कर सकती। इस टेस्ट को करने के बाद आपको एक हमारे पास ड्रॉप दी जाती है जो कि होती है प्यूपिल डायलिसिस के लिए। उससे क्या होता है कि आपका जो आई लेंस होता है वो थोड़ा साइज़ में बड़ा हो जाता है और जो आपका जो स्पॉट्स हैं वो ईजिली आइडेंटिफाई किए जा सकते हैं कि आपकी आंख में कोई स्पॉट तो नहीं है, कोई आपके आंखों में कोई कैटरैक्ट तो नहीं है, या फिर आपकी आंख है वो ईजिली चेक की जा सके, इसलिए वो प्यूपिल डायलिसिस की हमें जो है ड्रॉप दी जाती हैं। तो प्यूपिल डायलिसिस की ड्रॉप देखने देने के बाद हमारा जो आँख है वो अच्छे से देख नहीं पाती बिकॉज उसमें ज़्यादा लाइट एंटर होती है। तो कुछ समय के लिए आपको बहुत ही डिजीनेस से फील होगा, आप आगे का देख नहीं पाएंगे अच्छे से, बहुत धुंधला धुंधला दिखाई देगा। हमारे साथ भी यही हुआ था, बहुत धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा था, बट उसके आपको 15 से 20 मिनट्स के बाद ही दोबारा टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। फिर आपको मशीन से वो चेक करते हैं डॉक्टर कि आपके आंखों में कैटरैक्ट तो नहीं है, आपकी आंखों में या फिर जो भी प्यूपिल है उसमें कोई स्पॉट तो नहीं है, सारी चीज़ें वो चेक करते हैं। सो इस तरह आपका जो आई का मेडिकल है वो ख़त्म होता है। आई का मेडिकल होने के बाद जनरली जो आपका सेकंड टेस्ट होता है वो होता है आपका x ray and ultrasound. X ray और अल्ट्रासाउंड में आपका क्या होता है कि आपको पहले जाना होता है। एक्सरे में क्या होता है कि आपसे वो शर्ट उतरवाते हैं कि बोलो शर्ट उतारो, एंड उसके बाद जो एक्सरे वाली मशीन है उसमें आपको एक्सरे के लिए ले गए ले जाया जाता है। आपको सामने खड़ा कर दिया जाता है और आपकी जो पोजीशन होती है वो कुछ एक सर्टेन टाइप की पोजीशन में खड़ा करा जाता है और उसके बाद आपको बोला जाता है कि आपको हिलना नहीं होता और आपका वहाँ से एक्सरे लिया जाता है। अब एक्सरे में सिर्फ आपका चेस्ट का एक्सरे लिया जाता है और किसी पार्ट का एक्सरे नहीं लिया जाता। तो आपको ये देखना चाहिए कि जो आपको एक्सरे करवाना है वो चेस्ट का एक्सरे करवाना है। चेस्ट के एक्सरे में वो क्या क्या देखते हैं, चेस्ट के एक्सरे में आपका रिब केज एंड जो स्पाइनल कॉर्ड होता है वो चेक करते हैं कि वो सही पोजीशन में है या उसमें कोई क्रैक तो नहीं है। सो चेस्ट एक्सरे होने के बाद आपको बोला जाता है कि आपको बहुत सारा पानी पीना है ताकि आपका जो ब्लैडर है, यूरिनरी ब्लैडर, वो फिलअप हो जाए और ईजिली आपका जो अल्ट्रासाउंड टेस्ट है वो कर लिया जाए। सो अल्ट्रासाउंड टेस्ट उसके बाद किया जाता है जब आपका ब्लैडर फुल हो जाता है, फिर आपको अल्ट्रासाउंड के लिए ले जाया जाता है। अल्ट्रासाउंड में आपका वो पूरी जो एब्डोमेन है उसे वो चेक करते हैं, किडनीज़ को चेक करते हैं, जो भी पार्ट्स होते हैं उन्हें चेक करते हैं और देखते हैं किडनी में किडनी स्टोन चेक किया जाता है एंड अदर थिंग्स चेक करी जाती हैं। आप करा लीजिएगा अगर आपको कराना है अल्ट्रासाउंड का टेस्ट। अल्ट्रासाउंड का टेस्ट आप कहीं से भी करा सकते हैं। सो ये सब चीज़ें होने के बाद, अल्ट्रासाउंड एंड एक्सरे होने के बाद आपको वापस भेज दिया जाता है। इनकी रिपोर्ट बताई नहीं जाती है आपको, बस आपको भेज दिया जाता है कि आपका टेस्ट हो गया है।
इन टेस्ट होने के बाद जो अगला टेस्ट जो किया जाता है वो जनरली होता है E N T. E N T का फुल फॉर्म क्या है? ईयर नोज थ्रोट। इन तीनों का टेस्ट किया जाता है आपको ई एन टी डिपार्टमेंट में। उसके बाद आपको ले जाया जाता है ई एन टी डिपार्टमेंट में। ई एन टी डिपार्टमेंट में आपको सबसे पहले बुलाया जाता है और वो ऑटोस्कोप नाम की मशीन होती है, एक ऑटोस्कोप नाम की मशीन होती है, कैमरा टाइप का होता है। उसको आपको सबसे पहले आपका ईयर चेक करते हैं, left and right ear check करते हैं। अगर आपकी लेफ्ट एंड राइट ईयर में कोई भी डिसेबिलिटी नहीं है, मतलब आपको कोई भी बीमारी नहीं है, तो आपका फिर वो नोज़ एंड थ्रोट चेक करते हैं। बट अगर आपको कोई भी रिजेक्शन मिल रहा है, मतलब कोई भी आपको बीमारी मिल गई उन्हें आपके ईयर एंड ईयर में लेफ्ट एंड राइट, तो आपको वो आगे के टेस्ट नहीं करते आपके, वहीं पे आपको टी आर लिख के दे देते हैं कि आपको ये टी आर मिला है, ठीक है। बट अगर आपको कुछ नहीं हो रखा तो आपका वो नोज़ एंड थ्रोट भी चेक करेंगे। अब वो कैमरा वाली मशीन होती है, उससे वो नोज़ में डालते हैं कैमरा और चेक करते हैं कहीं कोई हड्डी तो नहीं बढ़ रखी या फिर कोई स्किन तो नहीं बढ़ रखी, ठीक है। और सेम विथ थ्रॉट, थ्रॉट में वो कोई मशीन से चेक करते हैं कि आपके थ्रॉट भी सही है कि नहीं, ठीक है। उसके बाद अगर आपका E N T ear nose throat में कोई प्रॉब्लम नहीं निकलती तो उसके बाद आपको ले जाया जाता है ऑडियोमेट्री के लिए। अब ऑडियोमेट्री दो टाइप की होती है, एक होती है एयरफोर्स के लिए और एक होती है आर्मी के लिए। एयरफोर्स वाली ऑडियोमेट्री में क्या किया जाता है, आपको एक जो आपके हेडफोन्स हैं वो पहनाए जाते हैं, बड़े से हेडफोन्स होते हैं, उनमें कुछ साउंड सुनाई देती हैं, आपको आइडेंटिफाई करनी होती है कि इसमें साउंड आ रही है कि नहीं आ रही। बट जो ऑडियोमेट्री आर्मी की होती है उसमें आपको एक कार्डबोर्ड के पीस में वो क्या करते हैं, पेन से स्क्रैच करते हैं, ठीक है, उस कार्डबोर्ड को, जिससे आप सुन नहीं पाते अच्छे से। और पीछे से जो डॉक्टर हैं वो आपको कुछ कुछ धीरे धीरे विस्परिंग करते हैं, तो आपको विस्परिंग पावर देखने होते हैं कि वो आप विस्परिंग सुन पाते हो कि नहीं। तो अगर आप सुन पाते हो तो आपकी जो हियरिंग एबिलिटी है वो एकदम नॉर्मल होती है। मेरी ऑडियोमेट्री नहीं की गई थी बिकॉज मेरा जो डिजीज़ है वो ई एन टी में पहले ही निकल गया था। तो जिसका निकलता है डिजीज़ उसकी ऑडियोमेट्री नहीं की जाती, उसकी ऑडियोमेट्री बाद में की जाती है। So E N T department ear nose throat के भी टेस्ट ऐसे ख़त्म हो जाते हैं। सो, जो नेक्स्ट टेस्ट होता है वो होता है डेंटल टेस्ट। अब डेंटल टेस्ट में क्या होता है, सबसे पहले आपको डेंटल ओपीडी में लेके जाया जाता है। डेंटल ओपीडी में आपको चेक किया जाता है और आपके डेंटल पॉइंट्स काउंट किए जाते हैं। डेंटल पॉइंट्स आपके 14 मिनिमम होने चाहिए to get selected into arm forces, 14 minimum होने चाहिए। अब ये डेंटल पॉइंट काउंट कैसे करते हैं, आप किसी भी डेंटल सर्जन के पास जाइए या फिर डॉक्टर के पास जाइए किसी भी डेंटल क्लिनिक में, वो आपको आपके डेंटल पॉइंट काउंट करके दे देंगे। Armed forces के किसी भी रिटायर्ड डॉक्टर के पास जाइए, वो आपको डेंटल पॉइंट काउंट करके दे देंगे, ठीक है। डेंटल पॉइंट काउंट करने का एक सर्टेन क्राइटेरिया होता है, वो मेरे को इतना पता नहीं है। सो आप किसी भी डॉक्टर से काउंट करवा सकते हैं। वो चेक करते हैं कि आपका कहीं पायरिया वायरिया कोई ऐसे ज़्यादा ज़्यादा कंडीशन ख़राब तो नहीं है। एंड वो और भी चीज़ों के लिए चेक करते हैं कि आपके दांत टेढ़े मेढ़े तो नहीं है, एंड क्रॉस बाइट नाम की एक बीमारी होती है वो तो नहीं है आपको। सो डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया वो चेक करते हैं, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा।
सो जो नेक्स्ट टेस्ट किया जाता है वो आपका होता है मेडिसिन, जिसे कहते हैं मेडिसिनल टेस्ट। इसमें आपका क्या होता है कि आपका हाइट, वेट, इसकी मेजरमेंट ली जाती है। आपको ओवर वेट तो नहीं है, अंडर वेट तो नहीं है, और आपकी चेस्ट का मेजरमेंट लिया जाता है, चेस्ट एक्सपेंशन जो प्लस फाइव सेंटीमीटर की होनी चाहिए वो चेक करी जाती है। उसके बाद डॉक्टर के पास वो रिपोर्ट्स लेके जाई जाती हैं और डॉक्टर आपका ब्लड प्रेशर चेक करते हैं, ऑक्सीजन कंसंट्रेशन चेक करते हैं और वो अल्ट्रासाउंड एंड एक्सरे की रिपोर्ट भी चेक करते हैं। उसके बाद ये टेस्ट कंप्लीट हो जाता है। जनरली इसमें टीआर मिलते हैं वो हाइपरटेंशन या फिर ओवरवेट के ही, अंडरवेट के ही टीआर मिलते हैं। सो जो लास्ट टेस्ट आपका होता है वो आपका जनरली होता है सर्जिकल टेस्ट। अब सर्जिकल टेस्ट में आपका क्या कराया जाता है, सबसे पहले आपको सर्जिकल ओपीडी में लेके जाया जाता है। वहाँ पे आपको ग्रुप बनाया जाता है, पाँच पाँच जनरली कैंडिडेट्स का ग्रुप बनाया जाता है और आपको ले जाया जाता है। आपको कहते हैं वो कि अपने क्लोथ्स रिमूव करो, फिर आपको एक रूम में ले आया जाता है। आपको वहाँ पे अपने हैंड्स एंड लेग्स को स्ट्रेच करना पड़ता है ताकि वो देख सकें कि आपको कोई एबनॉर्मेलिटी तो नहीं, कहीं आपके जो हैंड्स का जो एंगल होता है, शोल्डर एंड हैंड के बीच का जो एंगल होता है वो कहीं एबनॉर्मल तो नहीं, जिसे कैरिंग एंगल कहते हैं। वो चेस्ट को चेक करते हैं कहीं आपकी पिजन चेस्ट तो नहीं है, कहीं आपके स्वेटिंग हैंड्स तो नहीं है, ठीक है। वो आपके हैंड्स को टच करके या फिर जो, जो फिंगर होती है उसे बोलते हैं कि अपना पकड़ो ताकि वो चेक कर सकें कि इसको ज़्यादा पसीना तो नहीं आता। उसके बाद आपको फ्लैट फुट चेक करते हैं, ठीक है। उसके बाद वो आपका जो भी बोल्ड लेग्स होते हैं वो चेक करते हैं कि आपको कोई एबनॉर्मेलिटी तो नहीं है आपके फिजिकल स्ट्रक्चर को लेकर। ये टेस्ट जनरली इसलिए किए जाते हैं ताकि आपकी फिजिकल एबनॉर्मेलिटी चेक करी जाए। अगर आपको कोई भी फिजिकल एबनॉर्मेलिटी नहीं है तो आप फिट हो जाएंगे। उसके बाद आपको जेनिटल में चेक किया जाता है, जनरली हर्निया के लिए चेक किया जाता है आपको, ठीक है। उसके बाद आपको पाइल्स के लिए चेक किया जाता है जनरली, ठीक है। इन सब टेस्ट होने के बाद आपका जो सर्जिकल वाला टेस्ट है वो भी आपका ख़त्म हो जाता है। जो सर्जिकल वाले टेस्ट में जो भी डॉक्टर होते हैं वो आपका एक्सरे भी चेक करते हैं ताकि वो देख सकें कि इनकी कोई हड्डी में क्रैक तो नहीं है या फिर इनकी चेस्ट वेस्ट है वो सही है कि नहीं, ठीक है। सो ये टेस्ट होने के बाद आपका जो SSB का मेडिकल टेस्ट है वो पूरा कंप्लीट हो जाता है। जो एंड का डे होता है वो कॉन्फ्रेंस डे होता है, जिसमें आपको बताते हैं कि आपको कितने टीआर मिल रखे हैं और आगे के लिए आपको प्रोसीजर पूरा समझाते हैं कि आपको अपील मेडिकल बोर्ड के लिए कैसे अप्लाई और कब अप्लाई करना है और कैसे अप्लाई करना है और रिपोर्ट कब करना है। सो ये सब कंप्लीट होने के बाद जनरली फोर टू फाइव डेज या फाइव टू सेवन डेज लगते हैं आपको SSB medicals को पूरा कंप्लीट होने में। सो, इस वीडियो में मैंने आपको समझा दिया है कि कौन-कौन से टेस्ट करे जाते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने बताया नहीं कि भाई कौन-कौन से टेस्ट और उसमें एलिमेंट क्या-क्या होती है, कौन-कौन सी बीमारियां बताते हैं हमें। सो भाई वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और आप लोग बहुत बोर हो जाते हैं, इसलिए मैंने ये वीडियो इतनी लंबी बनाई नहीं। तो मैं जो भी टेस्ट होते हैं SSB medical में और उससे रिलेटेड जो भी आपको टीआर मिल सकता है और उसका क्या क्योर है या आप उसका टेस्ट कैसे करा सकते हैं, उसके बारे में मैं अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाऊँगा। मैं अलग-अलग पार्ट्स में बनाऊंगा कि आप ईएनटी डिपार्टमेंट में, ईएनटी में आपको क्या-क्या टीआर मिल सकते हैं, आपको आई के रिलेटेड क्या-क्या टीआर मिल सकते हैं। इनमें मैं अलग-अलग से वीडियो बनाऊंगा ताकि आप इंटरेस्टिंग भी लगे आपको और आप इजीली आप अवेयर भी हो जाओ कि आप इस चीज़ में आपको टीआर मिल सकता है। So keep supporting the channel. आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, बिकॉज ये वीडियो जल्दी आने वाली है।
And I will make sure that मैं आपको सारी डिजीज़ के बारे में बता सकूँ, सारी डिजीज़ कवर कर सकूँ, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो अपने SSB medical में। So keep supporting the channel, subscribe to the channel, share this video with your friends, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, लाइक कीजिए वीडियो को, एंड टिल then जय हिंद।